वाहिग्रुजी का खाल सा वाहिग्रुजी की फते उमीद है तुसी अर्थां समेत सहजपार्ट शुरू कर देता होगा ये भी उमीद है कि तुसी तोड़े प्रिवारदा हर एक मेंबर अर्थां समेत सहजपार्ट कर रहे होगा ये भी उमीद है तोड़े बच्चे भी अर्थंस में सहज पाठ कर रहेने पर तोड़े प्रादे परवार विच पहना दे परवारां विच तोड़े चाचे ताए दे परवारां विच माम में पूहा दे परवारां विच नान के दाद के कोई ऐसा था नी जिड़ा अर्थां समें सहज पाठ करनतों रह गया हुए मारो नजर चार्च पे रे तो अड़े किन्ने मितर दोस्त ने तो अड़े हर मितर दोस्त ने अर्थां समें सहज पाठ शुरू कर देता के नहीं तो आड़े मेत्रां दोस्तां दे परिवार दे विच हर मेंबर ने हर बच्चे ने आर्थां समेश हैजपाट चुरू कर देता नजर मारो यतन करो अंबला मारो तो आड़े बच्चे आंदा किना केना परिवारां दे बच्चे आनल उठना बैठना है अगर ओ बच्चे भी अर्थां समें सहीज पाठ करना जानगे तसारे बच्चें दा एक दूसरे नुहलारा मिलेगा मारो चाती चार्पेरे करो यतन खुद अर्थां समें सहीज पाठ करो दी लहर कारकार तक पचोणी है हर गुर सेखदा फर्ज है हर एक नहीं जतन करना है कोशिश करो कोई भी बांजा ना रह सके ए अवाज खुद अर्थां समेश सहज करो खुद अर्थां समेश सहज पाठ करो दी लहर एक गुरू दी लहर है एक कौम दी लहर है गुरु पंथ एक परिवार है गुरकलंगी तर पात्षादा परवार है सारे जातन करो वाहिगर जी का खालसा वाहिगर जी की फत्य है आओ दिदार कर गे शिरी गुरु गरंद सह्वजी दे पावन आंग दो सो चोवी दे उपर अंकेत गौडी राग दे विच गुरुनानक पात्षाजी दे उचारन कीती हो या अस्ट पदिया चल रहे जाने आज अठमी अस्ट पदी गुरुनानक पात्षाजी दे उचारन कीती होई और नौ पद्यान दिये अस्ट पदी है आओ सिखन्दा जातन करिए गौडी महला पहला पहले पात्षा अन्तन सत्गुरु गुरुनानक पात्षाजी दा पावन पवितरे शबद है ऐसो दास मिलाय सोख होई किते दास दे अर्थ है गुरु गुरु सहव अपने आपनू रबदा दास मन्या कर दे सन जिन्ने भी गुरु सहव ने अपन दास गुरु सहव बाना दे इतिहास बिचो फिर गुरु सहव बाना दी गुर्बानी बिचो पगतान दी बानी बिच्क उना दी रामकली राक दी वार जेडी है पही सत्ता दे बालवान दी पिर बाबा सुन्दर जी दी रामकली राक बिच साध नाम दी बानी है जिनने एक गुर्शिखांदी बाणी पागत पाट गुरु सहीव अपने आपनू रबदा दास की मन्दे साथ। फिर गुरु दा मिलाप की यह है। मिलाप है गुरु दे बचनानू गुरु दे उपदेशनू समझना दे मनना। जीने गुरु दे ब़देशनू समझना नी मन्या नी अधा गुरु नल मिलापनी हुया। ऐसो दास मिला ऐसोख होई। रब देदा गुरु दे नल जनादा मिलाप की यह उननानू आत्मिक सोख मिल गया। कि थी सोड़े बढ़्दे जिहरे नले की गाल सुननी का। पगत तरीद जी, पगत नामदेव जी, पगत तरलोचन जी, पगत जयदेव जी, ए गुर्णानक पात्षातों पहला होए ने। पगत तरीद जी, पगत जी, पगत नामदेव जी पगत नामदेव जी, पगत नामदेव जी, पगत फगत पहला होए ने। उन ए चीज खरिकते लगू होएगी जिन्ना नू रब्दा कोई ओ दास मिल गया जिस रब्दे दास ने रब्दे ग्यान रभी उपदेश नू अपावार के असलियत नू समझ लेया और उदे बिच समागे साधिया नजरां बिच जिन्ना जिन्ना दी गुरुगरंस है बिच उसारे ही जासने और उन्ना दे अपदेश साधेली गुर्स रूप है उन्ना दी अवाज साधेली साथ गुर्स रूप है उसनू मनना ही मिलाप है उस बिचों जो सुभाव मिल दाए उन्नों असी गुर्मक सुभाव गुर्मत वाली सोच केंदे हां उदे बिचों आत्मिक स दुख मिलदा है। फिर मनमुखताई छढ़नु माननी कारेया। इस सोच ते सभाओ तो निकलन वास ते क्यों नी हिमत पए रही। इस दुख है। ते जना दा मिलाप होया ना गुरू दे बचन चंगे लकन लके, मनन पाभना जागी अदुख बिसर गया। मानमक्तों गुर्मक्ताई ताकदा सफर शुरू हो गया मानमात तों गुर्मत वाला सफर अंतरात में शुरू हो गया उन्हें सच सरूपनु पाले आख हुआ गुरुदे उपदे सांसार सोच सभाउदी पर चोल कर देया सोच ते सभाव ते लेवल ते प्रेक्टीकल जियोंदे आ वाहिग्रु जी नू रब्भी ज्ञान दे रूप विच हर बरतारे विचो देखिया समझे लेओ ज्ञान दे रूप विच रबनू पाले आ वाहिग्रु फिर गुणा दे रूप विच हरेक विचो पालेया हरेक विचो गुण देखन दी जोगताई जिस वेले गुण राबदियां चलकान दे सन लागपे ना के राब गुण बान के मेनू दी दार दे रहेया फिर मच्छी, पोएल, आंस, बनास्पती, पवरा, भुल, गाँ जिनना जिनना गुणा दा जिकर कीता है उनना विचो ता गुण देश देई है फिर मनुखा विचो भी देश देने आख हुआ है गालता उदो बारनी है जैंदो दुश्मन विचों भी गुणा गुण देशन एस पावना बन जावे ए रभ इदे विचों मी अगुण बन के मेनू दिदार दे रहेने है मन रभ दे प्यार विच, रभ दी पैपावनी भी रभ दे दीदार दा प्यासा होके जिदो देख़दा है फिर हर थांते वाहियो जी ग्यान दे रूप विच गुणा दे रूप विच निजम दे रूप विच दिदार दे ले ए गुरू तो जोगत परापत करके इस तरह साचनू पाले आख़़गा पावाई साच सोई दर्शन देख पहि मातपूरी दर्शन कीते अपने गुरू दे वो नहीं जिड़े असी समझाए गए जिन्हों असी समझ देआँ सी गए मता टेक्या गुरू दे दर्शन कीते पर गुर्बानी गुरू दा ने जरिया किया है गुरुदे नजरिया उन सारे दर्शन नहीं है साथ गुर्णों सब को देखदा जेता जगत संसार डिठे मुकतन हो भी जे चर शब्द न करें भी चाहर जिनाचर गुरुदे उपदेश नहीं मने तथ तुन दर्शन नहीं कर सके आख हुआ हिरू तथ जिदों उपदेश मन ले ये दर्शन होगे एदिना पहिमत पूरी मत बदलगी अंदर गुरुदा नजरिया आगया अंदर गुर्मत वाली सोच आगी अख हुआ है एज़िदी प्राप्ती है ना आठ साठ मजन चरना तूरी रहाओ सेंटरल आइडिया रहाओ ओ अठाट तीर थांदा इश्नान करदे सी ये उथे साठ हुआ दे पेरी अतला के चरनत उड़ी प्रापत करदे सी ये हिंदुविस्म दा कॉंसेप्ट है और उन अनु मुभारक है और गुरुपाद्शा ने एक नमी चीज दिती इससे सांत दे पेरी अतला के उनु मत्य ना ला लेना ये समझना उन्ना दे चरना दी तूड़ी आगी ये ते हिंदुविरां दा कॉंसेप्ट है गुर्मत दा कॉंसेप्ट की है ओ गुर्बानी चो लबना पवेगा जपजी सहव दे विच्च सुनेया, मन्या, मान कीता पाओ अंतर गात तीरत मालना ओ गुर्मत दे उपदेश नू समझना सिखना, मनना मन के सोच सुभाव दी मैलो तारनी ये 68 मजन है गुर्मत ताईदा गुर्मत अंसार गुर्मत वेच सिख जम्दे वेच ये मानदा ये मातदा इश्नान ये चरन तूड़ी की है चरन ने गुरु देश शबद गुरु देपदेश योदा परबाप पैजाना आख हुआ मन नू चंगा लगना ये असली दर्शन है खाश हर माँ अपने बच्चे नू बच्ची नू हर पिता अपने बच्चे नू बच्चपन तो एक गल सिखा देवे अपन चल्ले हां गुरु गरंद सहिब जी दे कोल गुरु पात्षा दे उपदेश सिखण हर गुरु करान दे परबंदक ये समझ लेन के सिखी दा परचार उदों सफल होएगा जदो गुरु दे उपदेश लाइफ ना रेलेवेंट करके सुबावते सोच नू सुवारन शिंगारन दे पावना दे नाल लोकां दे हिर्द्यां तक अप्रोचेवल शबदावली राही मिठे मिठे हलूने देवे गुरुबानी दे आर्थ साद परचार हुबे कि जदो पाथ हुँदाए तो मोले तार बारश वंगूँदाए कुछ समझ आ गया कुछ नहीं जानि मोले तार बारश विच मी पहेंदाए कुछ तार तीच बास गया कुछ रूड़ गया वो कहने से कीर्थन एक रुक्या हुए मी है एक सार पहरे है और उदेच भी कठा हुए पाणी गेरोड़ जानदाए कीर्थन देनाल मान टेक जानदाए मान नों साजाने बन के रख लेना है पर बस्दा उन्ना के जिनिक समझाई गुरु पाथ्षा दे बचंसी जड़ी कथा है विचार है अब इस्तरा है जिमें चड़ी लगी हुंदी है बरीक बरीक कणियां लगा तर पहन दिया ने जिनियां पहन दिया ने तर तीचतर दिया जान दियानि आख इसलेह गुरुबानी दी विचार इकते कर्मकांणी नी हुनी चाहिए दी पाखांड बाद वाली नी हुनी चाहिदी किसे व्यक्ती नल जोड़न वाली नी हुनी चाहिदी किसे अस्थान नल जोड़न वाली नी हुनी चाहिदी गुरु दे उपदेश नल जोड़न वाली हुनी क्योंकि गुरु दे उपदेश जिदो माननू चंगे लगण गे एपर भाप पबेगा चान तूड़ी है जिदो मननेगा सोच सभावदी मैल उतरेगी ए अटसथ मजन है ए एक लोचा अंदर पैदा कीतीगी एच्छा पैदा कीतीगी ऐसो दास मिला है ऐसे गुरु मिलन की आप परपज है आप बिजन है मक्षद है गुरु नू मिलन गाए ए रहावपदा है सेंटल आइडिया है कि दे नाल जिडिया प्राप्तिआं हुं दियाने तो अगे गिढियां गय नेतर संतोखे एक लिवतारा अख्न दे नाल संसार नू देख दिया नरांकार दिया चलकां दा अनादमान दी इच्छा पैदा अगी नेतर संतोख वे चागे फाव shr 09 तुन रंगे तमाशियां द दुनिया दिया फिलमा आदिक दी रास मानन दी अंदर खिच नहीं रही या खोगाई जेडे रांग तमाशे देख के अंदर बिकार पैदा हुन्दे में ओ रास मानन दी अंदर खिच नहीं रही कि अखां तरिपत होगिया गुरू दे दिदार करके और एको एक अंदर इच्छा जाग पी अखां दे नाल देखां इस कुद्रत दे किसे भी वर्तारे नू इसे भी हैपनिंग्स नू चाहे छोटी चाहे बड़ी किसे भी कटना नू देखां उदे विच्छों वाहिरू जी तो अड़े ज्ञान दे दिदार कराना को सिखां उस देखां किसे भी मनुख नू देखां पामें उदे नाल मेरे विचार राल दे पामें नहीं राल दे उसे भी मनुख दी जीव जानतू दी मैनू याद बने पामें उन्हें मेरे ना चंगा बरताओ कीता चाहे बुरा कीता चाहे उन्हें मैंनों सह जोग देता चाहे बिरोध कीता चाहे उन्हें चंगे कमादी बिडियाई कीती ते चाहे उन्हें चंगे कमादा बिरोध कीता चाहे उन्हें मेरे ना प्यार करदा ते चाहे नफरत करदा ते चाहे उन्हें निंदा कीती ते चाहे उन्हें चंगियां ग जबान सुची होगी जदो रब दे गुणा दियां, रब दे निजम दियां, रबी बक्षशां दियां, रबी उपदेश दियां, गुर्भाणी दियां, गुरु विर्से दियां, विचारां करकर के, माननू रासा उन लग पया, जबान भी सुची होगी अख हुआ है, इगल याद रखेंगे, हर एक दी जिन्दगीच कोई ना कोई जरूर होंदा होदे आसपास, हसीं उल्जन तानी बेच बैठे हुन्दे हैं, सो तरांदे चंज्टा मेच बैठे हुन्दे हैं, करदा महाले के रुखाजा महाल बनया हुन्दा है, जदों व्यक्ति आ जान्दा है, गलाउं धियाने महाली बदल जान्दा हुआ है, गुरु बाला महाल बनया हुन्दा, जी करदा है। उन्दे विचार सुन दे रहिये। उन्दे विचारां नाल सिखी चंगी लगदी है। परवकार ते तुरंदा जजबा जागदा है कि एमेनी हुन्दा प्यारयों उन्ना दे अंदर रभी बक्षिश दा बरतारा बरत दा है उन्ना दी जबान सुची होगी हुन्दी है ताओ दूसरें ते असर कोंदी याद हुआ है साच करनी अब अंतर सेवा अंदर ले जीवन विच एक जजबा जाग पिया है एक लगन जाग पिया है अब अंतर अपने अंदर अंदर ले जीवन विच एक जजबा लगन जनून पैदा हो गया रब दी सेवा करनी है गुरु दी सेवा करनी है यह हुई सची करनी समझ पैगी फर्स्ट प्रियोर्टी ते जिन्दगी वे सबतों उपर इसनू रखना है अपा वार देना है गुरु दी कौम दे लई समाज दे लई मनुखता दे लई सच करनी अब अंतर सेवा की ओ बिले ने की ओ परिवार नी चलों दे की ओ ना दे परिवारक खर्चे नहीं की ओ न दिया परिवारक लोड़ा नहीं कियो ना अपने बच्चे नी पड़ा उने, कियो ना अपने बच्चानू पड़ा उन्दियाँ लोडा वास्ते यतन नी करना, करना है, करदेने और जिंदगी दा बैलंस बना की रख देने अथूआ तो पबाँ पार हो के करजयान दियां पंडा हेठे तना नी दब दे के गुरू दा मार्ग उदे तो बिगन पैजावे इसलिए जिन्दगी दा बैलंस बनोना पैदाए तो तरहा चड़ा जिन्दगी चता आउंदे ने के परीख्यामा आउंदियाने कदे दुखान दे विचोंदियाने कदी एकनुमीकल क्रैसिस आ जानदा है फिनांशियल क्रैसिस आर्थिक तंगी पैसे दी तंगी कर दे खर्चयां वास्ते अमदन नहीं बड़े अप्शन उन्दे ने जे कारी चलोना होवे जे कारवास्ते पैसे कत्र करने होते बड़े अप्शन उन्दे ने पर गुरु दा मार्ग चाटके पर पकार दा मार्ग चाटके गुरु दी सेवा चाटके बाकी अप्शन अड़ेप्ट करने नाल फिर मनुक नु लगदा है गुरू के प्यारे नू लगदा है कि मेरा अंदर लाख जाना लुटिया जाएगा जे मैं पैसा कमाउन वास्ते सिदानता नल समझोता कर गया इना दुखां बिचकबर आके केबल पैसा कमाउन तरपिया मेरे उस जजवेदा की बनेंगा जेड़ा जजबा परुपकार दे लई सियाख हुआ मेरी उस लगदा की बनेंगा जेड़ी लगदा गुरू की सेवा वास्ते सियाख हुआ मेरी उस कला ओ जेड़ी सुझी वाहिगरू ने बक्षी है सेवा करनवाली उदा की बनेंगा फिर गुरू का गुर से कहने दा वाहिगजी जिंदगी दा बैलनस चाईद है ठीक है पैसा चाईद है उदे लिव यतन करने ने पर तेरी सेवा ना चूटे तेरा पर अपकार जिंदगी ह्ट बने हारबे वाहिगजी तेरा मारग मेनू एक नमबर दे है बाकी दो तेन या लास्ट नमबर ते हो सकते ने आखो तो साच दी करनी हो दी उदे वेच मानत तर्पतासेया मानत तर्पतासेया अलाख अपेवा ना लखे जान वाले वाहिगरु जी ब्यांत वाहिगरु जी जिनादा पेदी नी पाया जा सकता अपेवा ते मन वाहिगरुदे प्यार वेच पैपावनी शुक्राने वेच प्रेपत हो जान्दाया खुगा दोख तां हारेक ते अउंदेने जेडा कारोवार ले आपावार दै दोख होदे ते भी अउंदेने दोख अउंदेने दोख चले जान्देने दोखा नल हर कोई हंड आजान्दाय कोई किमे कोई किमे पर कारोवार दे मामले ते दोख होणे परिवार दे मामले ते दोख होणे दी हिस्ट्री नी बन दी उंदी इनु कोई कुर्बानी नी कहनदा इनु जिन्दगी दे चंजट कहनदेने आखो वाहिरू पर रब्भी मार्ग ते गुरू दे मार्ग ते गुरू दे मिशन ते तोर देयां तेड़े दोख होंदेने न तो परीख्यामा उन्दियां ने उदे चो हिस्ट्री बन दी है दुनिया उनु कुर्बानी कहनदी है आखो वाहिरू यसा सब कुछ नू जिन्दगी ते हंड़ होंदेयां गुरू दे अपदेश राही इनू समझ देयां फिर मांत्रप्त हो जानदा वाहिरू जी जो भी हलाता होंदेने वाड़े चोजने आखो वाहिरू फिर वाहिरू जी ऐसे प्यारया नू गुरू दे मिशन ते रब्भी जी राहा होबे उन्हां ता परपकार करना अपनी कौम लें उन्हा देली खेतर बड़ा विशाल हून्दा आया खो वाहिरू उन्हा दे अंदर एक पावना हून्दी जाहां जाहां देखऊं ताह ताह साचा तिर केंदेने जिदर भी देख़ दाहां मेरे साच च शरूप व नहीं समझ दे बिन भूज़े चगरत जग काच्चा। तो बिन भूज़ें इस्दी समझ तो बिना। व ना समझी दे विचे वैर विरोद चगरएं दे विचे जीवन बतीत कर देने, अंकार नफरत निंदा दे विचे। वो दुनिया लेते पामें जिन्ना मर्जी कर देने गुरू दे मारग लेई गुरू दी कौम लेई समाज दे लेई संसार लेई वो बहुता कुछ नी कर सकते क्योंकि अंदरों कच्चे ने आतो हो आई आत्मिक जीवन कच्चा है जिन्ना मनुख जिन्दगी दे वेच को सांग कीता है जिन्निया को संगी विचारां अंदर गिन्या ने जिन्निया को संगी आधता को संगी कर्म जिन्दगी देने उ अंदर माडे संसकार बन देने और अंदरों कच्चा रह जान्दा है गुर्दे इपदेश मितलें बने इंदधन मन की निन के बस पाकाइं। फिर अब जोड़ें अब REMागर जीपता है। गुरु दे अपदेशानु समझदे या जिन्दगी चे जेओं दे या जड़ी सोजी होंदी है उदे बारे गुरु पात्षा केंदे गुर्मक विरला बुझ जय कोई बहते नी हुंदे विरले हुंदे तामे टामे हुंदे उन्ना दी कदी पीड नी हुंदी या खुवाई यानि संसंग मश्कीन केंदे सी जिन्दा ने असली ताथ नू समझ लिया असली ताथ दे भेता जेडे समझदार हुंदे ने उन्ना दी कदी पीड नी हुंदी वो कैंसी पीडांदे विच कदी समझदार नी उन्दे आखो उक किमें बुझे आओ ना ने गुर्मक विरला बुझे कोई विरले उन्दे ने गुरू दे मुख विचो निकले होई उपदेश नू समर्पत हो के अपावार दिन देने आखोई कर किरपा राखो रखवाले इसलिए सानू अरदास करनी चाहिए दिया वाहिग्रू जी किरपा करो तुसी रखण हार हो रखवाले हो सानू भी रख लओ जेडे विचार साड़े अंदर उठदे होई जब बारों के सेदे बोला रही साड़े का नाच पेंदे ने जेडी सोच साड़े अंदरों उत्पन उंदी है जब बारों कोई सानू साड़े अंदर सोच पा देनदा है जेडी सोच सानू उलजन तानी चोल जहाके तेरे मार्गते तुरंतो रोक दिये वाईग्रुजी, उन्हा बिचारां तूं, उन्हा सोचां तूं बचा लोगा। गुरु दे मार्गतेर्व दे मार्गते तोर्दा है। इगल याद रख के। उद्हे अंदर को जस्पा होंदा है। अान्दर आत्मिक जीवन कच्या हुया। अंदर को संगी संसकार बैठे होए कि कद कोई ख्याल ऐसा पैदा होगा कन्फ्यूजन पैदा कर दे अंदर उठे है एक ख्याल जहां ओ ख्याल बारों किसे ने कन्नाच पादेता अख हुआ ही ओ कन्नाच पाउन वाला कोई समाज बिचो भी हो सकदा है गुरू दे शब्दा राही गुरू दे ग्यान राही आप ही भुजना पावेगा ओ विचार तेरे कन्नाच विच ऐसा पादेता बस उस विचार ने तेनू इस मार्ग तुई तोड़ देता अख हुआ ही अर्दास ना करनी है भाहि गुरू जी मैंनू राख भुजे पशू पहे बेता ले तोगे सोजी तो बिना मान पशू है पशू दी जूनी चाहे येवल पशू दी जूनी ची नहीं बेता ले पूत दी जूनी चाहा हुआ ही उसा समझ लागी ना मुनुखा सरीर दे वेच ज्योंदिया आही जीवन जनमतों मौत तक एह मान पशू दी जूनी चे पूत दी जूनी वेच ज्योंदाए जिदों सोजी नहीं आख हुआ ही गुर कहया अबर नहीं दू जा जिदों गुर सुरूप दे गुरुप देसाने रभी ग्यान ने सुजी दिती तब पता लगया मेरे गुर्स रूप ने तमेनुए के है के रब तो बेना दूसरा कोई नहीं आख हुआ ही उसे नुस मर पे तोके जीवन जेओना है केस कहो देख करो आन पूजा कि दी पूजा करा किस नु कहा क्योदी पूजा करो बेना रभ तो मेरे गुरू तो इसे दी पूजा नहीं है सांत हेत प्रावत्तिर पवन ताहरे वाहिगरु जी ने इनना पवना दा जेडा यूनिवर्स बनाया न इसली बनाया इरे जिन्ने मनोख ने वो अंदरों सांत सभाव वाले होना को वाहिरू अंदरों सांत ते बारों श्पाई बन दियां हर तरह नी कैपिबिल्टी मनुख दे दिमाग बिच मान बिच मत बिच रख देती है किदा कहलो के रभ ने अंदर कला रखी है एक कौम लई समाज लई अपावार सकदाए रभ ने हर एक दे अंदर कला रखी है ओ गुरू दा गुरू नुस मर्पित होन वाला गुर्मक सिख बन सकदाए गुर्मत वाली सोच वाला गुर्सिख बन सकदाए जजबे लगन वाला बन सकदाए पर फिक रमज रख देती जिन्दगी चे मनेगा साधी बनेगा मुझ नहीं पर उने संत है ये संत जीवन जिन्दगी विच होने सनसार विच होने इसलिए प्रभू ने एतरपभण सतारे ने इसलिए सारा निजम बना देता है आतम चीन scot तत्भी चारे जेडा गुरु देपदेश अंसार अपने आपनों चीन दाए समझ दाए, परचोल करदाए अपने सभावनों, अपनी सोच नों परचोल दाए वो देखदाए मेरे अंदर के ओजे विचार ने केड़े विचार मैंनों इस मार्ग तो तोड़ देने जेडिया गल्ला ने, जेडिया अपने आजा बगान्या ने कञ्या हुन्या मैंनों इस मार्ग तोड़ देने जेडा चीन दाएस नूं ततली विचार नूं इसलियत नूं वो जीवन पाजान दायाख हुआ साच रेदाए साच प्रेम नेवास उनादेहर देवित साच दा प्यार वाहिरुजी दी पह पावदी शुक्रानादेहर अभी ज्यान देनल प्रेम गुड़ा प्यार प्यार दारास इस विच मन्नू निवास मिल जान्दै प्राणवत नानक अमता के दास बेंती कर देने नानके नूं सखारे ने ये कहके यसी उना दे दास हाँ असी भी सिखन वाले बालना है गौड़ी महला पहला पहले पात्षाह गुनार्क सहीब जी महाराजी दें ये नौमी अस्टपदी है और बारां पद्यानी अस्टपदी दे शुरू हो रही है इस अस्टपदी दे बिच हिंदुइजम दे बिच कुछ हैपनिंग्स जेडियां मैथालोजिकल स्टोरीज और हिस्टोरीकल स्टोरीज उनना दे तार्मिंग गरां थां विच पीडी दर पीडी परचारियां गण्या उनना दा किथे टूक मातर जेकर कीता होया है पर गुरु सेब दा नजरिया बड़ा कमाल दा है जे किसे देवते दा जेकर कीता होया है तम माननू देवते दे रूबेच मन रेलेवेंट करके उस्टोरी नू सत्गुरु साड़े सामने रख देने। जे देंत दा जिकर कीता है, साड़ी साड़े मान देंत पुने नू दखा रहेने। एते इस अस्टपदी दे अंदर ब्रह्मा, बाल राजा, जगन, अरीचांद, अरनाखश, प्रहलाद, रावन, ते कुछ देंतां दा जिकर आएगा, दुर्योदन दा जिकर आएगा, जनमेजे दा जिकर आएगा। अपनु गुरु दी सोच निजरिया पता लगेगा, कितना साथगुर सचे पाथशा ओस क्रेक्टर नूँ, जेड़ा क्रेक्टर हिंदुजम दे विच है, चाहे ओस स्टोरी जेड़ी ये इतिहासक है, ते चाहे ओ मितिहासक है, चाहे ओस स्टोरी हिस्टोरीकल है, चाहे माननाल ते मातनाल किदना रेलेवेंट कर देने इस पोड़ी अंदर इस अस्टपदी अंदर कमाल कीती पई है पर इस अस्टपदी नों विचार देया थोड़ा समा लगेगा इसलिए अज एड़ा दो सो चौबी नंबर एपिसूड है इने दो पार्ट मना देते गेने एक दो सो चौबी बी पार्ट ए पार्ट देवेच आपां ए अठमी अस्टपदी विचारी है ते बी पार्ट देवेच नमी अस्टपदी विचारांगे तो कल नों एसे एपिसूड दा बी पार्ट वो देवेच सिखना जातन करांगे उलां चुका निखिमा जी वाहिगर जी का ख शब्द बिचारा, यह सुन शब्द बिचारा